तस्विरें आप देख रहे हैं कि एक बाइक को जो हां एक बाइक को किस परकार से एक फोर्चुनर गाड़ी हवा में उड़ा कर मोके से फरार हो जाती है दोस्तों अक्सर देखने को मिलता है कि महंगी महंगी गाड़ियों में चलने वाले जो वहान चालक हैं वो जो दो पईया वहान हैं उन पर चलने वालों को कीड़ा मकोडा समझते हैं और टकर मार देते हैं लगातार जो सड़क हादसे हैं वो इसी परकार से देखने को मिलते है और दूपईया वहन चालक जो की जादा संख्या में सडक हादसों का सिकार होते हैं देख लिजिए किस परकार से एक तेज रफ्तार फोर्चूनर चालक जो है देखिए किस परकार से टक्कर मार कर भाग जाता है और देखिए पैटरोल के टंकी एक साइड पड़ी हुई है जो बाइक है दिल्ली नंबर ये बाइक है और आप देख सकते हैं इस बाइक की हालत आप खुद देख सकते हैं अलकि डाइल 112 की गाड़ी मोके पर पहुंच आती है और जो बाइक सवार युवक था उसको अपनी गाड़ी में बठा कर इलाज के लिए करनाल के ट्रामा सेंटर में जरूर ले कर जाती हैं लेकिन बड़ा सवाल ये है कि कब तक महंगी महंगी गाड़ीयों के जो मालिक हैं वो दूपईया वहन चालकों को इस परकार से कीडे मकोडे समझते रहेंगे और इस परकार से सडक हादसों का सिकार बनाते रहेंगे हाई युवक की हालत काफी गंबीर है उसको अस्पताल में भरती जरूर करवा दिया गया है अपील करूँगा खबर को साथ की साथ शेयर जरूर करें कमेंट कर अपनी राए भी दें दोस्तों लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहां यह वो सक्स है जो बाइक पर सवार था काफी चोटे इसको लगी है और डाइल वन वन टू की टीम के दुआरे इसको अस्पताल में पूंचाया गया है आप देख लिजिए क्या कुछ हुआ था आईए इसी से जा अब आप देख सुगा रहते हैं अब देख से नुकसान बाइक का भी काफी हुए है वाइक तो फिर ने ने रही है वाइक हमारे पास एक इवेंट आया था चे सेक्टर चोंक के पास एक्सिजेंट बताया था बाइक का एक कोई फोर्चुनर वाड़ा था वाइट की फोर्चुनर वाड़ा फ्रार हो गया जी हाँ फोर्चुनर वाड़ा तो वाग्या लेकिन कोई नहीं हो तो उसका फेंचर हो गया वो कैमरे कुम्रे में देख लेंगे अधसा सर कहा पर हो है यह जो परताफ स्कूल है ना इसके साथ में कैसे आधसा हुआ सर पूरा मामरा क्या था